ठीक है, तो आइए मैं आज आपको दिखाऊंगा कि डीसी स्ट्रिंग में जब इंसुलेशन फॉल्ट आता है तो उसको कैसे ट्रेस करना है कि कौन सी स्ट्रिंग में इंसुलेशन फॉल्ट आ रहा है। इंसुलेशन फॉल्ट बोले तो मतलब डीसी स्ट्रिंग जो है आपकी इन्वर्टर से होते हुए, यहाँ से इन्वर्टर से होते हुए केबल ट्रे में होते हुए मॉड्यूल की तरफ चली जा रही है। तो मॉड्यूल पे जाते वक्त ऐसा भी हो सकता है कि डीसी केबल जो cable tray to cable tray जा रही है, हो सकता है कहीं से टैम्पर या कट गई हो या स्ट्रक्चर में कहीं से कट गई हो और स्ट्रक्चर के संपर्क में आ रही होगी, तो उससे बहने वाला जो वोल्टेज है या करंट है डिसरप्ट हो सकता है। तो इस इंसुलेशन फॉल्ट की वजह से कभी कभी क्या होता है कि इन्वर्टर आपका ट्रिप हो सकता है या इन्वर्टर में फॉल्ट आ सकती है। तो कैसे ट्रेस करें कि हमारी जैसे इन्वर्टर में जो भी स्ट्रिंग लगी है कौन सी स्ट्रिंग में वो फॉल्ट आ रहा है, तो उसको ट्रेस करने के लिए आपको चाहिए एक clampmeter. clampmeter को आप वोल्टेज रेंज पे सेट कर देंगे। सेट करने के बाद अब हम इसे टेस्ट करेंगे। तो टेस्ट करने के लिए क्या करेंगे, टेस्ट करने के लिए हमारे पास जो दो इलेक्ट्रोड हैं इसके पॉजिटिव और नेगेटिव वाले, हम किसी एक स्ट्रिंग में लगाएंगे और वोल्टेज पहले तो टेस्ट करेंगे कि हमारा ओपन सर्किट वोल्टेज कितना आ रहा है और उसके बाद पॉजिटिव टू अर्थ और नेगेटिव टू अर्थ चेक करेंगे कि कितना वोल्टेज ड्रॉप आ रहा है। ठीक है, तो अभी हम आपको दिखाएंगे एक फॉल्टी स्ट्रिंग को कनेक्ट करके। हमें ये मालूम है कि ये दोनों जो स्ट्रिंग है फॉल्टी है, इसमें इंसुलेशन फॉल्ट आया है। तो पहले हम आपको दिखाएंगे कि इस स्ट्रिंग को अगर हम टेस्ट कर रहे हैं तो हमारे वोल्ट clampmeter में कितनी कितनी वैल्यूज़ आ रही हैं। अभी आप देखेंगे कि हमारे clampmeter में जो ओपन सर्किट वोल्टेज आ रहा है वो आ रहा है 761। अब हम पॉजिटिव टू अर्थ चेक करेंगे, तो इसमें से एक स्ट्रिंग हम निकाल लेंगे और हम इन्वर्टर की अर्थिंग में टच कराएंगे। यहाँ केबल ट्रे में टच करा दो, पूरी बॉडी अर्थ है। तो अभी आप यहाँ पे देख रहे हो कि इस वीडियो में ये जो clampmeter में डिस्प्ले आ रहा है ये 341 पे कांस्टेंट हो गया है। ठीक है, कोई भी ड्रॉप नहीं दिख रहा है इस वोल्टेज के बाद। अब हम निगेटिव टू अर्थ चेक करेंगे। एक हम निगेटिव में लगाएंगे, दूसरा हम इसकी बॉडी में टच कराएंगे। तो आप देख रहे हो कि 419 पे वोल्टेज कांस्टेंट हो गया है। ये कांस्टेंट इसलिए हो जा रहा है यानी स्ट्रक्चर और पॉजिटिव और नेगेटिव स्ट्रिंग के बीच में एक कांस्टेंट वोल्टेज डेवलप हो रहा है, क्योंकि कहीं ना कहीं केबल कटी हुई है और टच हो रही है। अब हम आपको एक हेल्दी स्ट्रिंग को भी टेस्ट करके दिखाएंगे कि उसमें ये फिनोमेना हो रहा है कि नहीं। ठीक है, अब हेल्दी स्ट्रिंग का VOC पहले हम चेक करेंगे। तो पॉजिटिव नेगेटिव हम उसके टर्मिनल में लगा देंगे और देखेंगे कि कितना सिस्टम वोल्टेज आ रहा है। तो इसमें आ रहा है, देखिए जो वोल्टेज आ रहा है 763 पे कांस्टेंट बना है। अब हम पॉजिटिव टू अर्थ चेक करेंगे। यहाँ पे देखिए वोल्टेज ड्रॉप होता चला जा रहा है, कोई भी कांस्टेंट वोल्टेज नहीं आ रहा है। 300 से भी नीचे चला जाएगा और ये गिरता ही रहेगा। ठीक है, ये वोल्ट क्योंकि कोई कांस्टेंट वोल्टेज क्रिएट नहीं हो रहा है। अब हम निगेटिव टू अर्थ चेक करेंगे।
देखिए निगेटिव टू अर्थ भी अगर हम चेक कर रहे हैं तो ये कांस्टेंट वोल्टेज नहीं आ रहा है, वोल्टेज ड्रॉप दिखाता चला जा रहा है। इसका मतलब कि ये स्ट्रिंग पूरी हेल्दी है, इसमें कहीं भी कोई भी डीसी केबल ना केबल ट्रे में कटा है, ना स्ट्रक्चर में कटा है, ना किसी भी स्ट्रक्चर के कांटेक्ट में नहीं आ रहा है। अब हम इस स्ट्रिंग को हटाएंगे clampmeter से और इस हेल्दी स्ट्रिंग को इन्वर्टर में वापस कनेक्ट कर देंगे। मैं आपको ये बता दूं, जिस साइट पे हम ये टेस्ट कर रहे हैं वहाँ पे मंकी का इश्यूज़ बहुत ज़्यादा है, तो ज़्यादातर बंदरों ने यहाँ पे केबल की कटिंग कर दी है और कट होने के कारण जो केबल है वो मॉड्यूल माउंटिंग स्ट्रक्चर के कांटेक्ट में आ रहा है। एक बार फिर से हम आपको टेस्ट करा देते हैं कि जिस स्ट्रिंग में हमारा फॉल्ट आ रहा है उसमें कितना हमारा सिस्टम वोल्टेज चल रहा है और कितना पॉजिटिव टू नेगेटिव ड्रॉप आ रहा है। इसमें याद रखिएगा कि जिस स्ट्रिंग में फॉल्ट आ रही है उसमें वोल्टेज ड्रॉप आपको नहीं दिखाएगा। देखिए सिस्टम वोल्टेज इसका 766 है। अब पॉजिटिव टू अर्थ चेक करेंगे। पॉजिटिव टू अर्थ देखिए आपका 343 कांस्टेंट वोल्टेज है, कुछ भी ड्रॉप नहीं हो रहा है। ठीक है, अब हम निगेटिव टू अर्थ चेक करेंगे। देखिए निगेटिव भी अर्थ जो है अब वो आपका 421 है। ठीक है, ओके। अब हम इस स्ट्रिंग को टेस्ट सर्च आउट करेंगे कि कहाँ पे ये फॉल्ट आ रहा है। ठीक है, तो दोस्तों हमें केबल मिल गई है। यहाँ पे केबल में हम लोग ने एक टेप लगा दिया, इंसुलेशन टेप। यहाँ पे बंदर साइड पे बहुत ज़्यादा है तो उन्होंने इस केबल को कट कर दिया था और ये केबल जो हमारे लोहे के एमएस स्ट्रक्चर है उसके कांटेक्ट में आ रही थी। ठीक है, अब कैसे हमने ट्रेस किया कि हमें ये केबल स्ट्रक्चर में कैसे मिल गई, केबल ट्रे में नहीं मिली, वो मैं आगे इस वीडियो में आपको बताता हूँ। ठीक है, अभी के लिए हमें ये फॉल्ट मिल गई, इस केबल में हमने जॉइंट लगा दिया है, इसको प्रॉपरली इंसुलेट कर दिया है। अब इसको इंसुलेट करने के बाद वो जो फॉल्टी स्ट्रिंग थी उसको हम आपको टेस्ट करके दिखाएंगे। हाँ तो दोस्तों अभी स्ट्रिंग में हमने जो फॉल्ट था वो रेक्टिफाई हो गया है। तो अभी हम इसमें वोल्टेज चेक करने जा रहे हैं कितना आ रहा है। वोल्टेज आप देखेंगे कि 776 आ रहा है। अब हम इसमें पॉजिटिव टू अर्थ और निगेटिव टू अर्थ इसी फॉल्टी स्ट्रिंग में चेक करेंगे। तो अभी आप देख रहे हैं कि वोल्टेज ड्रॉप इसमें होता चला जा रहा है, कोई कांस्टेंट वोल्टेज नहीं आ रहा है। 310 अब 200 की रेंज में आ गया। ठीक है, अब हम निगेटिव टू अर्थ ऐसे ही चेक करेंगे। तो देखिए निगेटिव टू अर्थ में भी हमारे पास कोई कांस्टेंट वोल्टेज नहीं आ रहा है, वोल्टेज ड्रॉप दिखाता चला जा रहा है। इसका मतलब ये स्ट्रिंग जो कटी हुई थी बंदर के काटने से और स्ट्रक्चर में टच में आ रही थी, अब वो उसको हमने इंसुलेट कर दिया है, तो ये स्ट्रिंग रेक्टिफाई हो रेक्टिफाई हो गई है और प्रॉपर वे में अब परफॉर्म करेगी। अब हम इसे इन्वर्टर में अपने लगा के कनेक्ट करके इन्वर्टर को अपने स्टार्ट कर देंगे।
इस वीडियो में समझने की कोशिश करते हैं कि जो हमारा सिस्टम रहता है उसमें हम कैसे ट्रेस आउट करते हैं कि हमारी अर्थिंग फॉल्ट कहाँ पे आ रही है। ये मतलब मॉड्यूल्स के बीच में आ रही है या केबल ट्रे में जो डीसी केबल गई है ये फॉल्ट वहाँ पे आ रही है। अब इसको ट्रेस कैसे करेंगे, हम कैसे पता करेंगे कि हमारी जो केबल है कहाँ कट गई है, मॉड्यूल्स के बीच में कैसे कटी हुई है या केबल ट्रे में कैसे कटी हुई है, उसको समझने का एक आसान तरीका है। तो इस डायग्राम में अगर आप देख रहे होंगे तो हमारे पास अभी 5 सोलर मॉड्यूल मैंने फॉर एग्जांपल बनाए हैं 10-10 वोल्ट के, ताकि आपको समझने में आसानी हो। ये मॉड्यूल 1 है, 2 है, 3 है, 4 है, 5 है। सभी मॉड्यूल 10-10 वोल्टेज के, इंडिविजुअल मॉड्यूल 10-10 वोल्टेज के हैं। तो जब सभी मॉड्यूल्स को हम सीरीज़ में जोड़ दे रहे हैं तो जो सिस्टम का वोल्टेज बन रहा है 50 वोल्ट। 50 वोल्ट आपका VOC voltage है, ओके, जो ओपन सर्किट वोल्टेज हम मेजर करते हैं। तो जब आप clampmeter से पॉजिटिव नेगेटिव में कनेक्ट करेंगे इस सिस्टम को चेक करने के लिए, तो जो आपको वोल्टेज मिलेगा वो 50 वोल्ट मिलेगा। अब हम यहाँ पे ये मान के चलते हैं कि केबल जो है कहीं पे स्ट्रक्चर में कट गई है। स्ट्रक्चर में बोले तो जिस पे सोलर पैनल्स को माउंट किया जाता है, जिस ढांचे पे, MMS structure पे, वहाँ पे केबल कहीं पे कट गई है, ठीक है। तो मैं ये मान के चल रहा हूँ ये एक दूसरे मॉड्यूल के बाद ये यहाँ जो केबल है ये किसी वजह से कट गई है और जो इसके लोहे का स्ट्रक्चर है उसके संपर्क में आ रही है। तो यहाँ पे कटने के बाद ये ग्राउंड में हो जा रही है, मतलब ग्राउंडिंग हो जा रही है। अब जैसे ही केबल यहाँ पे कट रही है ग्राउंड फॉल्ट इन्वर्टर को सेंस हो रहा है, इन्वर्टर तो ट्रिप होके बंद हो जा रहा है। अब हम यहाँ इन दोनों पॉइंट से कैसे पता करेंगे कि हमारी केबल कहाँ पे कटी हुई है? तो जब ये स्ट्रिंग को आप खोलेंगे पॉजिटिव नेगेटिव MC4 और वोल्टेज चेक करेंगे तो आपको मिलेगा 50 वोल्ट, ठीक है। तो अब आप जब clampmeter से चेक करेंगे तो आपको 50 वोल्ट मिल रहा है। अब आप क्या करेंगे, clampmeter की एक केबल पॉजिटिव में लगे रहने देंगे और दूसरी केबल से आप अर्थिंग चेक करेंगे, ओके। तो आपकी अर्थिंग जो है, जो सिस्टम अर्थिंग रहती है, सिस्टम अर्थिंग होता क्या है कि मतलब मॉड्यूल का जो स्ट्रक्चर होता है वो तो अर्थ से कनेक्टेड ही रहता है, एट the same time जो इन्वर्टर की बॉडी रहती है, इन्वर्टर डीसी साइड जितना भी रहता है वो कॉमन अर्थिंग में कनेक्टेड रहता है। तो जो भी सोलर पैनल के स्ट्रक्चर या केबल ट्रे से जो अर्थिंग लीक हो रही होगी वो आपको पूरे डीसी साइड में मिल रही होगी लीकेज, ठीक है। तो वो आप टेस्ट कर सकते हैं। तो अभी देखिए मैंने दोनों तरफ अर्थिंग बना दी है। तो जब आप पॉजिटिव टू अर्थ चेक करोगे तो क्या हो रहा होगा, अब यहाँ पे तो अर्थ हो गया, ठीक है। तो ये सिस्टम एक दूसरा बन रहा होगा, ऐसे आ रहा होगा, ठीक है। मैं मतलब दिखा देता हूँ।
ऐसे मतलब बन रहा होगा सर्किट दूसरा अर्थिंग के थ्रू। तो जब आप यहाँ से अर्थिंग चेक करोगे पॉजिटिव टू अर्थ, तो क्या होगा, ये दोनों जो 10-10 वोल्ट है ना, यहाँ से 10 10 20 बना और 20 यहाँ पे शॉर्ट सर्किट होके लौट गया। तो यहाँ पे आपको 20 वोल्ट आपको मिलेगा, ठीक है, 20 वोल्ट आपको मिलेगा positive to earth, constant voltage, इस वोल्टेज में कोई भी ड्रॉप नहीं होगा। और यहाँ निगेटिव टू अर्थ जब आप चेक करेंगे तो निगेटिव टू अर्थ आपको कितना मिलेगा, ये 1 2 3 30 हो गया ना, 30 जुड़ने के बाद ऐसे लौटेगा तो यहाँ पे आपको 30 मिलेगा। तो आप देख रहे हो कि ये जो आपका 50 वोल्ट था 5 मॉड्यूल्स का, उसमें आपको positive to earth negative to earth कितना मिल रहा है, 20 वोल्ट 30 वोल्ट। तो अब आपको एक मॉड्यूल का वोल्टेज पता करना है, एक मॉड्यूल का वोल्टेज 10 वोल्ट है, ठीक है। तो अगर पॉजिटिव टू अर्थ 20 वोल्ट आ रहा है, जहाँ पे सबसे कम वोल्टेज आता है उस तरफ से देखना हम चालू करते हैं, ठीक है, ज़्यादा आसानी होती है उससे। तो आप देख रहे हो कि यहाँ पे 20 वोल्ट है और आपका एक मॉड्यूल 10 वोल्ट का है, तो आप समझ जाओ कि हाँ ठीक है, 10 प्लस 10 20, 20वें मॉड्यूल के बाद ही कहीं पे हमारी जो है केबल अर्थ हो रही है, क्योंकि यहाँ पे 20 वोल्ट आ रहा है। आप उल्टा भी देख सकते हो, जिस तरफ आपका 30 आ रहा है तो 30 से भी आप देखोगे कि 10-10 वोल्ट का मॉड्यूल है तो 1 2 3, ठीक है, 30 30 हो गया, 30 के बाद आपका कहीं पे कटा होगा। तो यहाँ पे मैंने 5 मॉड्यूल दिखाए इसमें, इसलिए देखना आसान है। लेकिन जहाँ पे 20 मॉड्यूल या 40 मॉड्यूल सीरीज़ में लगे रहते हैं तो आप कोशिश ये करिएगा कि जहाँ पे कम वोल्टेज कांस्टेंट हो रहा है वहाँ से आप देखना चालू करिए, तो आपको जल्दी फॉल्ट मिल जाएगी। अब मैं मान लेता हूँ यहाँ पे फॉल्ट नहीं है, ठीक है, ये 20-30 को आप भूल जाओ। अब मैं मान के चल रहा हूँ कि कहीं केबल ट्रे, जो लोहे की केबल ट्रे जहाँ से केबल जा रही है वो कहीं पे कट गई है। अब मैं मान लेता हूँ कि ये कहीं पे यहाँ पे कटी हुई है, ठीक है, यहाँ पे कटी और केबल यहीं से अर्थ हो गई, ठीक है। अब क्या होगा कि जब मैं सिस्टम वोल्टेज चेक करूँगा तो वो तो मुझे 50 मिलेगा, ठीक है, लेकिन जब मैं पॉजिटिव टू अर्थ चेक करूँगा, पॉजिटिव टू अर्थ चेक कर रहा हूँ तो मुझे कितना मिलेगा, देखिए पॉजिटिव टू अर्थ चेक करूँगा तो मुझे कितना मिलेगा। यहाँ से करंट बहना स्टार्ट हुई, ऐसे गई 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 और यहाँ पे अर्थ हो गई, ठीक है। अब अर्थ हो गई तो यानी पूरे सिस्टम को कंबाइन करने के बाद ही अर्थ हो रही, तो मुझे पॉजिटिव टू अर्थ भी 50 वोल्ट मिलेगा, समझ रहे हैं। जितना सिस्टम वोल्टेज है वही मुझे पॉजिटिव टू अर्थ भी मिल रहा है, क्योंकि अब ये केबल ट्रे में कटी हुई है। तो अब ये यहाँ से इस वोल्टेज को देखते ही मैं कंफर्म हो गया कि ये जो केबल है ये मॉड्यूल्स के बीच में स्ट्रक्चर में नहीं कटी है, बल्कि जितना मेरा VOC आ रहा है उतना ही मेरा पॉजिटिव टू अर्थ या निगेटिव टू अर्थ अगर आएगा तो इसका मतलब हमारी जो केबल जो कट गई है वो केबल ट्रे में कहीं पे कट गई है और ग्राउंड हो रही है। तो हम उस कंडीशन में हम क्या करेंगे, हम मॉड्यूल्स में चेक नहीं करेंगे कि केबल हमारी कहाँ पे कटी हुई है। जो केबल ट्रे इन्वर्टर के सहारे मॉड्यूल्स की तरफ गई हुई है, जैसे मान लीजिए ये आपका इन्वर्टर कहीं पर लगा हुआ है, ठीक है, इन्वर्टर से निकल के केबल आपकी गई होगी जहाँ पे आपके मॉड्यूल्स ऐसे ऐसे स्ट्रक्चर में लगे रहते हैं, ठीक है। स्ट्रक्चर आपका ऐसे रहता है, जहाँ भी इसके बीच में इन्वर्टर और उसके बीच में जो आपकी केबल ट्रे गई रहती है मेटेलिक, उसके बीच में कहीं केबल कटी होगी तो आपको यहाँ चेक करना है, स्ट्रक्चर में नहीं चेक करना है। लेकिन अगर आपका वोल्टेज जो आपका सिस्टम वोल्टेज है वो वोल्टेज अगर डिवाइड हो रही होगी आपके पॉजिटिव और नेगेटिव के बीच में, पॉजिटिव टू अर्थ और नेगेटिव टू अर्थ, तो आप समझ जाना जो आपकी केबल कटी है वो मॉड्यूल्स के बीच में कहीं पे कटी है, ठीक है। और फिर से मैं बता दूं कि अगर आपका सिस्टम वोल्टेज जो है, VOC voltage जो है एकदम बराबर आ रहा है positive to earth negative to earth, तो समझ जाना कि आपकी केबल जो है वो कटी हुई है केबल ट्रे में, ओके। तो इस तरीके से इस फॉल्ट को ट्रेस आउट करते हैं।